तो आप में से काफ़ी लोगों को पता होगा कि लीजेंड्स लीग टी ट्वेंटी चल रही है, जिसमें रिटायर हुए काफ़ी बड़े बड़े प्लेयर खेल रहे हैं, जैसे कि Brett Lee, Shane Watson, Gautam Gambhir, Raina, Irfan Pathan, Yusuf Pathan. तो आज भारत टीम जिसका नाम है India Maharajas versus Asia lions के बीच मैच था और काफ़ी ज़बरदस्त मैच हुआ, क्योंकि दोस्तों India Maharajas ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला लिया। ये फैसला जल्दी काफ़ी ख़राब साबित हुआ, लेकिन एंड में जाके बाजी कुछ और ही पलट गई। जी हाँ दोस्तों, शुरुआत काफ़ी ज़बरदस्त रही और एशिया लॉयंस के दोनों ओपनर ने मिलकर तिहत्तर रन जोड़ दिए। यहाँ पर ओपनिंग जोड़ी की बात करें तो उपुल थरंगा ने 48 गेंदों में उनहत्तर रन बनाए, जिसमें चार चौक, माफ़ कीजिएगा, सात चौके और दो छक्के लगाए, जिनका स्ट्राइक रेट एक सौ का था। और तिलक रत्न दिलशान, जी हाँ दोस्तों, एक और बड़े प्लेयर तिलक रत्न दिलशान ने 27 गेंदों में 32 रनों की एक छोटी सी पारी खेली, जिसमें चार चौके और एक छक्का लगाया। उनका भी स्ट्राइक रेट 118 से ज़्यादा का था। इन दोनों ने काफ़ी बड़ी साझेदारी की, लेकिन उसके बाद ज़्यादा कुछ खास कोई कर नहीं पाया और आखिर में सिर्फ अब्दुल रजाक ने 17 गेंदों में 27 रन बनाए। इसके बदौलत एशिया लॉयंस की टीम ने अपने 20 ओवर में एक सौ सत्तावन रन पाँच विकेट पर बनाए। इसके बाद जो हुआ दोस्तों, काफ़ी देखने लायक रोचक था। यहाँ पर India Maharajas की तरफ से ओपनिंग के लिए आए Robin Uthappa और गौतम गंभीर। जी हाँ दोस्तों, ये जो एक सौ सत्तावन रन थे दोस्तों, इन दोनों ने मिलकर ही बना डाले। जी हाँ दोस्तों, इन दोनों ने मिलकर ही ये रन पूरे बना डाले। यहाँ पर सबसे ज़बरदस्त पारी रही Robin Uthappa की। इन्होंने उनतालीस गेंदों में अट्ठासी रनों की पारी खेली, जिसमें उन्होंने 11 चौके और 5 छक्के लगाए, जिसमें उनका स्ट्राइक रेट 225.64 का था दोस्तों। काफ़ी ज़बरदस्त स्ट्राइक रेट्स के साथ शतक से थोड़े कम रन से चुके और उनका साथ दिया गौतम गंभीर ने। उन्होंने भी 36 गेंदों में इकसठ रनों की ज़बरदस्त पारी खेली और उन्होंने 12 चौके लगाए और एक सौ उनहत्तर से भी ज़्यादा का उनका स्ट्राइक रेट रहा। तो इस तरह से भारत India Maharajas ने इस मैच को 10 विकेट से जीता दोस्तों। एक और मेन बात दोस्तों, India Maharajas ने ये एक सौ सत्तावन रन, एक सौ उनसठ रन जो बनाए वो सिर्फ 12.3 ओवर में, जी हाँ दोस्तों 12.3 ओवर में बनाए, यानी करीब करीब 13 के एवरेज से ये रन उन्होंने चेस किए। आपको बता दें दोस्तों, पहले दो मैचेस India Maharajas काफ़ी करीब से हारे हैं, पहला एशिया लॉयंस से और दूसरा, दूसरा मैच वो वर्ल्ड सुपर जायंट से हारे हैं। और अगर अब India Maharajas को आगे बढ़ना है तो उनको ये मुकाबला भी जीतना ज़रूरी था काफ़ी बड़े मार्जिन से, और अब India Maharajas को वर्ल्ड सुपर जायंट से भी मुकाबला जीतना होगा। I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर ले।
आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।